अच्छा नीसाँ मुझे ये बताएं कि जो एक शक्स है वो स्टेट लाइफ की कितनी पॉलिसी ले सकता है और ये एक से ज्यादा पॉलिसी लेने की क्या शरायत है कोई रिस्ट्रिक्शन तो नहीं है अदारे की तरफ से फॉलिसी ले सकता है बहुत श्युक्रहाँ आपके पूछने का मतलब ये है जैसे हम बैंक में अकाउंट आगए आपन करवाते हैं वे एक इतने अकाउंट आपन करloe सकते हैं धिन्साइज कर आभतार प्रॉत बैंकी ठोलिसी लिस्ट्रिक्शन लगाते हैं financially तोर पे वो उन policies को अदाएगी उसके लिए कोई मसला तो नहीं है मलब वो sound होना जाए है financially sound होना जाए हो और उसके साथ साथ फिर उसका जो health का criteria भी हमारे लज़ीक होता है जितनी जितनी वो बड़ी policies की तरफ जाएगा पिर हम उसका तिब्भी माइना भी करवाते हैं अच्छा अच्छा मलब कितनी बड़ी policy जो है वहां से तिब्भी माइना जो है वो लाजमी compulsory होता है कि तिब्भी माइना के बगएर वो policy नहीं दी जा सकती वो भी explain करते हैं तो आप नाजरीन को दिखा सकते हैं तिब्भी माइना करवाएं पच्छिस लाग सामशोड की उमर का जो स्लैब है जानी कि पच्छिस साल के पचास साल के उमर के अफ्राद बगएर तिब्भी माइना करवाएं पच्छिस लाग सामशोड की policy ने सकती ने पच्छिस लाग मालियत की policy वो ले सकती है इसी तरह पिर 51 साल से 55 साल की उमर के अफराद 15,000,000 सामशोर की पॉलिसी ले सकते हैं अब सम्टैंब ऐसे होता है कि अगर 18-40,000 पर नोन-मेडिकल एक करोड रुपया जो है वो नोन-मेडिकल है मलब 5,000,000 रुपया जो जो साल का है वो 20 साल के अंदर पे कर सकते हैं अगर कोई शक्त 10,000,000 पे करना जात यह च्छे लाग जो लेने वाला है उसका हमें तिम्हाइना करवाना या नहीं करवाना और सम टाइम ऐसे भी होता है कि नॉन मैडिकल केस पे कुछ ऐसी रिक्वाइब्मन लग जाती है यह कोई ऐसी अब्जेक्शन लगती है कि जो अंडर राइटर जो केस को पास करने वाले ह सकते हैं अच्छा अच्छा मलब उनका प्रोगेटिव है यह उनकी स्वाब दीदा कि वह आपसे मांगते हैं कि निमा वेशा फॉर दा इंटरस्ट ओव दा कार्परेशन यहीं कि ऐसा कारोबार मों मनजूर करना चाहते है जो कार्परेशन की फेवर में अदारे के मफाद मे हो ठीक है कोई भी शक्स अपनी माली हैसियत के मताबिग जितनी वो अफोर्ड कर सकता है प्रीमियम की अदाईगी उतनी वो पॉलिसी ले सकता है और ये भी बात मनूजे खाते रखी जाती है कि जो आप प्रीमियम दे रहे हैं आपकी इंकम की मुनास्बत से होना चाहिए ठ के पास कुछ स्पेर अमाउंट है आप सेव करना चाहते हैं ठीक है क्योंकि कार्परेशन ये भी देखती है कि जब आप एक एग्रिमेंट कर रहे हैं अदाईगी की एक जिम्मेदारी ले रहे हैं तो क्या आप उसको निभा सकेंगे अच्छा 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 इस चीज़ क की एन्वल मंतली इंकम को देखते हुए वो इस काबिल है कि जो पॉलिसी लेना चाह रहा है वो वो उसकी जो किस्त है वो पे कर सकता है तो नादरीन ये आपने अनीस महदी साहब का जवाब जो है सुन लिया है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ला और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताग्या आपको स्टेट लाइफ से मतलिक नई अपडेट्स और आफर्स मिलती रहें अभी तक के लिए अला नहीं के बाहनूँ आपके मस्तग्बल की महाफिज स्टेट लाइफ इंशोरिंस कॉर्परेशन आफ पाकिस्तान